Hello friend, स्वागत है आपका आप, आपके अपने ही YouTube channel learn history with Rekha में। और आज के हमारे इस वीडियो में जो है हम लोग डिस्कस करेंगे कंपनी के अधीन governor, governor general और वायसराय पे। क्या आप जानते हैं कि कब से कब तक जो है governor का पोस्ट रहा, कब से कब तक जो है governor general का पोस्ट रहा और कब से कब तक जो है आपका वायसराय का पोस्ट रहा। ये अगर आप नहीं जानते हैं तो इन्हीं सब चीज़ों के बारे में जो है हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये सभी लोग जानते हैं कि governor, governor general और governor general का पोस्ट था, लेकिन जो है कब से कब तक था, कौन कौन जो है governor कहलाएं, कौन कौन से governor general कहलाएं और कौन कौन थे जो वायसराय कहलाएं। तो हम लोग जो है इस वीडियो में इसी चीज़ को जो है कवर करेंगे और इसी चीज़ पे जो डिस्कस करेंगे कि कौन थे जो governor governor थे, कौन कौन थे जो आपका जो है governor general थे और कौन कौन थे जो है आपका वायसराय थे। जैसे कि अगर देखा जाए तो होल जो है आपका कि 1757 से लेकर के जो है आपका 1948 तक का जो है Ruling पीरियड जो था आपका कंपनी के अधीन का। अलग बात है कि आपका जो है नाइनटीन जो है आपका 47 में जो है हमारा देश जो है आज़ाद हो गया था, लेकिन जो है आपका कम governor और governor general और वायसराय जो भी थे उनका जो है पोस्ट जो है आपका जो उस समय तक भी बरकरार था। इसलिए जो है हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि 1757 से लेकर के जो है आपका 1948 तक जितने भी governor, governor general और वायसराय थे उन सभी के बारे में। तो आइए हम लोग जो है स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। लेकिन उससे पहले मैं ये जरूर कहूँगी कि अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपका और हमारा साथ जो है वो बना रहे और मैं इसी तरह से आप लोगों के लिए वीडियो है जो बनाती रहूँ। आपको वीडियो कैसा लगता है आप हमें कमेंट बॉक्स में जो है कमेंट करके बताएँ, उससे जो है हमें बहुत ही खुशी होगी और कहीं ना कहीं जो है हमें ये लगेगा कि आप लोग जो हमारे वीडियो को देखते हैं और आपको जो भी कमियां लगती है वो आप हमें जो है इंडिकेट करते हैं, हमें बताते हैं। तो चलिए जो है हम लोग अब स्टार्ट करते हैं हमारा आज का जो है टॉपिक, वो आपका कंपनी के अधीन governor, governor general और वायसराय पे। तो सबसे पहले जो है हम लोग अब ये जानेंगे कि कब से कब तक जो है आपका governor, governor general और वायसराय का जो है पोस्ट रहा। तो यहाँ देखिए आपका बंगाल का governor सबसे पहले जो है आपका बंगाल का governor कहलाता था। कब से कब तक? तो 1757 से लेकर के जो है आपका सेवनटीन सेवेंटी टू तक है ना, आपका जो बंगाल का governor जो है वो आपका 1757 से जो है आपका 1772 तक जो है आपका जितने भी जो है आ, मतलब कि governor रहे वो जो है बंगाल के governor कहलाएं। फिर जो है आपका नेक्स्ट जो है आपका बंगाल का governor general है ना, नेक्स्ट जो है आपका वो है बंगाल का governor general. ये जो है आपका 1773 से जो है आपका 1832 तक है ना। बंगाल का governor general जो है वो कब से कब तक कहलाया? तो आपका 1773 से जो है आपका 1832 तक, मतलब इस पीरियड में जो है आपका कि 1773 से 1832 तक में जितने भी जो है आपके जो है governor general थे वो क्या कहलाएंगे? तो बंगाल के governor general कहलाएंगे। हम लोग आगे इस वीडियो में देखेंगे कि कौन कौन थे जो बंगाल के governor general थे। फिर नेक्स्ट है हमारा जो है बंगाल भारत का governor general है ना। अब जो है आपका कि 1833 से 1857 तक है ना, 1833 से जो है आपका 1857 तक जो है अब जो है चेंज हो गया। जो बंगाल का governor general कहलाता था अब जो है वो क्या कहला रहा? भारत का governor general है ना। अब जो है वो भारत का governor general कहला रहा। फिर अब आगे देखिए वायसराय, वायसराय जो है ये कब से कब तक कहला रहा, तो 1858 से जो है आपका 1946 तक, है ना। वायसराय जो है वो आपका जो है 1858 से जो है आपका 1946 तक जो है जितने भी जो है आपके जो है कंपनी के अधीन जो है आपके जो governor general थे, अब जो है वो क्या कहलाने लगे, वायसराय कहलाने लगे, है ना। मतलब कि 1858 से आपका जो है 1946 तक जितने भी थे वो जो है वायसराय कहलाएं। फिर जो है आपका governor general का पोस्ट जो है वो फिर से जो है आपका आ जाता है, और वो है कब से कब तक, तो आपका 1947 से जो है आपका 1948 तक का। तो अब जो है हम लोग इसके बारे में जो अब डिटेल में जानेंगे कि कौन-कौन थे जो बंगाल के governor थे, कौन-कौन थे जो आपका जो बंगाल के governor general थे, कौन-कौन थे जो आपका जो भारत के governor general थे, कौन-कौन थे जो आपका जो है वायसराय थे, और कौन थे जो आपका जो है फिर से जो है आपका governor general जो थे। तो आइए जो हम लोग अब देखते हैं डिटेल में। तो देखिए सबसे पहले जो है हम लोग किस पे डिस्कस करेंगे हम लोग, तो बंगाल के governor पे, है ना। सबसे पहले जो है बंगाल के governor पे हम लोग देखेंगे। तो देखिए सबसे पहला जो है बंगाल का governor जो था वो कौन था, आपका रॉबर्ट क्लाइव, है ना। रॉबर्ट क्लाइव जो है आपका जो है बैटल ऑफ प्लासी जो है ये लीड किया था, है ना। बैटल ऑफ प्लासी जो है लीड किया था और बहुत ही जो है इसमें इसे जो है सक्सेस भी मिला था। और जहाँ एक ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी आपका ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी जो बंगाल में जो है सिर्फ जो है ट्रेड करने के व्यू से आई थी, इस रॉबर्ट क्लाइव की चतुराई से जो है अब जो है वो इंडिया के बंगाल में जो है अब जो है क्या कर रहा था, अपने आप को जो है शासन करने के लिए जो है वो तैयार कर रहा था, है ना। एटीन आपका जो 1757 से जो है जहाँ वो एक ईस्ट इंडिया कंपनी जो है आपका जो है ट्रेड करती थी, अब जो है वो क्या करना शुरू कर देती है, शासन करना शुरू कर देती है, है ना। कहीं ना कहीं जो है वो इंडिया के पॉलिटिक्स में जो है वो एंट्री ले लेती है आपका 1757 से। अब देखिए लेकिन यहाँ पे हम लोग ये चीज़ देखेंगे कि रॉबर्ट क्लाइव जो है ये 1757 से जो है आपका 1760 तक जो है ये बंगाल का governor रहा। लेकिन फिर जो है आपका बीच में जो है और भी आए और ये जो है आपका फिर आपका जो है 1765 से जो है आपका 1767 तक जो है ये फिर से जो है आपका बंगाल का governor बन करके आया, है ना। सेवनटीन फिफ्टी सिक्सटी फाइव से जो है आपका 1767 में जो है ये फिर से जो है आपका governor general बन गया और फिर से जो है ये governor general रहा 1765 से जो है 67 तक। मतलब कि इसका जो है Ruling periods जो है वो दो टाइम का है, है ना। दो बार जो है ये बंगाल का governor बना। फिर आपका नेक्स्ट जो है आपका देखिए बंगाल का governor जो है नेक्स्ट जो है आपका रॉबर्ट क्लाइव के बाद क्या है, लॉर्ड ब्रेलास्ट, है ना। लॉर्ड जो है ब्रेलास्ट जो है ये आपका सेकंड बंगाल का governor था। ये जो है आपका 1760 सेवन से जो है आपका सेवनटीन नाइन सिक्सटी नाइन तक जो है ये बंगाल का governor रहा। फिर आपका कार्टियार है ना, कार्टियार जो है आपका सेवनटीन सिक्सटी नाइन से जो है आपका सेवनटीन सेवेंटी टू तक जो है ये बंगाल का governor रहा। फिर आपका जो है वारेन हास्टिन है ना, वारेन हास्टिन जो है ये बंगाल का governor बन करके जो है आपका सेवनटीन सेवेंटी टू में आया और सेवनटीन फोर्टी सेवनटीन सेवेंटी फोर तक जो है ये आपका जो है क्या रहा तो बंगाल का governor रहा, है ना। यहाँ देखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि वारेन हेस्टिंग जो है बंगाल का governor कब से कब तक रहा था, तो 1772 से जो आपका 1747 तक। इसमें जो है इन बंगाल के governor में जो आपका इंपॉर्टेंट जो है वो कौन कौन सा है, तो रॉबर्ट क्लाइव और वारेन हेस्टिंग, है ना। रॉबर्ट क्लाइव जो है ये जो है आपका डुअल सिस्टम है ना, डुअल सिस्टम जो था उसको इंट्रोड्यूस करता है आपका बंगाल बंगाल में, और वारेन हास्टिंग जो है उस डुअल सिस्टम को जो है इंड कर देता है, है ना, डायरेक्ट जो है अपने कंट्रोल में ले लेता है। क्योंकि रॉबर्ट क्लाइव जो है वो क्या करता है, ए, आपका जो 1757 में जब बैटल ऑफ प्लासी होता है, उसके बाद फिर जो है आपका 1764 में जब बैटल ऑफ बक्सर होता है, तो आगे चल करके जो है रॉबर्ट क्लाइव जो है ये डुअल सिस्टम को जो है इंट्रोड्यूस करता है। और डुअल सिस्टम के अनुसार क्या था कि जो है आपका जितने भी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, है ना, मान लीजिए कि जो है ये ये जो है आपका ब्रिटिश है और ये जो है आपका बंगाल का जो है नवाब है, है ना, ये जो है आपका ये जो है आपका ब्रिटिश है और ये जो है आपका बंगाल का नवाब है। अब डुअल सिस्टम क्या था, है ना, डुअल सिस्टम जो है आपका क्या था कि डुअल सिस्टम में जो है ब्रिटिश के अधीन जो है सभी पावर थे, है ना, पावर जो है उस किसके पास था, तो ब्रिटिश के पास, और रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके पास थी, तो नवाब के पास, है ना। इसमें ये डुअल सिस्टम में कहा भी गया था कि Nawab has no power but all responsibility, और ब्रिटिश के बारे में कहा गया था कि British has all power but no responsibility, है ना। मतलब कि जो है ये किसी भी तरह का जो है कोई भी जो है ब्रिटिश जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेती क्या होगा कैसे, लेकिन पावर सभी था, वो सब कुछ कर सकता था, लेकिन जो है वो किस तरह की कुछ की जिम्मेवारी नहीं लेता था। ये था डुअल सिस्टम। लेकिन जब वारेन हेस्टिंग जो है जब ये आपका बंगाल का governor बन के आया तो इसने जो है डुअल सिस्टम को जो है समाप्त कर दिया। तो यहाँ देखिए आपका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे बन जाता है कि डुअल सिस्टम को जो है समाप्त किसने किया था, वारेन हेस्टिंग ने कब किया था, तो 1772 में, है ना। रॉबर्ट क्लाइव के बारे में है क्या कि डुअल सिस्टम को जो किसने इंट्रोड्यूस किया था, तो रॉबर्ट क्लाइव ने, है ना। दो तीन क्वेश्चन जो है यहाँ पे जो है आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है जो है बंगाल के governor के बारे में। अब नेक्स्ट जो हम लोग अब देखेंगे जो है बंगाल का governor general के बारे में। देखिए यहाँ पे जो है बंगाल का governor general के बारे में है कि पहला वारेन हास्टिंग, है ना, बंगाल का governor general जो है वो कौन था, वारेन हास्टिंग। यहाँ पे देखिए हम लोगों ने अभी देखा कि वारेन हास्टिंग का जो है ये पीरियड जो था आपका 1772 से आपका जो है 74 तक का भी हम लोगों ने अभी पढ़ा, है ना। अभी जो हम लोगों ने जो है 1772 से, तो आपका जो है सेवनटीन सेवनटीन सेवेंटी थ्री में जो है आपका रेगुलेटिंग एक्ट आता है। इस रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा दौरान जो है आपका जो बंगाल का जो governor जो था उसे जो आप क्या कहा जाने लगा, बंगाल का governor general. तो वारेन हास्टिंग जो है वो पहले से बंगाल का governor था और इसका जो Ruling पीरियड था। तो अब जो है आपका जो है 1773 में जो आपका जो रेगुलेटिंग एक्ट आया था, तो इस रेगुलेटिंग एक्ट के दौरान जो है चेंजिंग किया गया क्या कि जो बंगाल का governor जो कहला रहा है वो अब बंगाल का जो governor general कहलाएगा। तो इसीलिए जो है आपका पहला जो है governor general जो था बंगाल का वो कौन था, तो यहाँ जो है वारेन हास्टिंग हो जाएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा आपका जो है। देखिए जैसे कि वारेन हास्टिंग के बारे में जो है यहाँ पे दो तीन क्वेश्चन बन गया आपका कि पहला भी हम लोगों ने डिस्कस किया था कि जो है डुअल सिस्टम को जो है समाप्त किसने किया था, तो वारेन हास्टिंग ने कब किया था आपका 1772 में। फिर आपका जो है यहाँ पे क्वेश्चन बनता है कि वारेन हास्टिंग जो है सॉरी बंगाल का जो है प्रथम governor general जो है वो कौन था, तो वारेन हास्टिंग होगा। बंगाल का जो लास्ट governor कौन था, तो वारेन हास्टिंग होगा, है ना। चार पांच क्वेश्चन जो है इनसे हो जाता है। और वारेन हास्टिंग के बारे में जो है मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगी जिसमें जो इन, इनके जितने भी कार्यकाल और जो भी इनके Ruling पीरियड के दौरान में हुए थे वो सारे पे जो हम लोग उस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अब नेक्स्ट जो हम लोग देखेंगे तो देखिए यहाँ नेक्स्ट नहीं, हम लोग पहले देख लेते हैं वारेन हास्टिंग का जो Ruling पीरियड 1774 से जो आपका 1785 तक का जो है इसका जो है Ruling पीरियड है, और इतने साल तक जो है ये इंडिया में जो है बंगाल का governor general बन के रहा। नेक्स्ट जो है आपका सेकंड जो है वो है आपका सर जॉन मैकफरेंस, है ना, मैकफरेंस, सर जॉन मैकफरेंस जो है ये आपका 1785 से जो है आपका 1786 तक था। ये जो है आपका एक तरह से जो है ये अस्थाई है ना, ये जो है आपका अस्थाई जो है governor general था। देख रहे होगे कि यहाँ जो सिर्फ एक साल के लिए, मतलब कि कोई जो है आपका जो उस समय जो है सेलेक्ट नहीं हुआ था, इसलिए जो है अस्थाई रूप से जो है आपका ये एक governor general को नियुक्त किया गया था और वो था सर जॉन मैकफेरेंस, है ना। ये जो है 1785 से जो है आपका 1786 तक जो है ये आपका जो है अस्थायी रूप से जो है governor general पे नियुक्त होता है और अपना कार्य को करता है। नेक्स्ट जो है आपका देखिए लॉर्ड कॉर्नवालिस, है ना। नेक्स्ट जो है आपका लॉर्ड कॉर्नवालिस, ये जो है आपका 1786 से जो है आपका 1793 तक जो है ये बंगाल का governor general बन के रहता है। और इसने भी जो है बहुत सारे जो है अपने Ruling पीरियड के दौरान में जो है बहुत सारे जो है डेवलपमेंट किए थे, बहुत सारे चेंजिंग किए थे। और इस ये लॉर्ड कॉर्नवालिस जो है आपका अस्थायी बंदोबस्त प्रणाली जो थी उसके शुरुआत के लिए भी जो है ये जाना जाता है कि अस्थायी बंदोबस्त प्रणाली जो थी इसे किसने प्रारंभ किया था, तो आंसर हो जाएगा आपका लॉर्ड कॉर्नवालिस, है ना। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस का जो है आपका जो है Ruling पीरियड जो है आपका 1786 से जो है आपका 1793 हुआ। फिर आपका लॉर्ड कॉर्नवालिस के बाद है sir John Shore. Sir John Shore जो है आपका ये इसका जो है आपका 1793 से जो आपका 1798 तक का जो आपका जो है Ruling पीरियड जो है ये किसका है, तो सर जॉन सॉर का है।
इसके Ruling period के दौरान में क्या है कि ये क्यों जाना जाता है, तो ये जो है आपका अहस्तक्षेप नीति जो है इसने अपनाई थी, इस वजह से जो है ये थोड़ा जो है ये पॉपुलर हुआ था, है ना। सर जॉन सॉल जो है ये अहस्तक्षेप नीति को अपनाने के लिए जो है ये पॉपुलर हुआ था। नेक्स्ट जो है आपका वो लॉर्ड वेलेजली, नेक्स्ट जो है वो आपका है लॉर्ड वेलेजली और इसका जो है कार्यकाल है आपका 1798 से जो है आपका 1805, है ना। 1798 से जो है 1805 का जो है इसका Ruling period है। और जो है लॉर्ड वेलेजली जो है वो क्यों जाना जाता है, तो ये जो है आपका सहायक संधि, है ना, Subsidiary Alliance के लिए जो है ये जाना जाता है। फ्रेंड्स, Subsidiary Alliance पे जो है मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुकी हूँ और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है आपको जो है इसका लिंक मिल जाएगा, अगर आप चाहोगे तो जो है उसे देख लो, देखोगे तो आपको जो है लॉर्ड वेलेजली के बारे में जो है और Subsidiary Alliance के बारे में जो है आपको जो है बहुत सारे इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगे। तो मैं ये ज़रूर कहूँगी कि आप जो है एक बार जो है ज़रूर देखिएगा हमारा जो है वीडियो Subsidiary Alliance पे, सहायक संधि पे, और उसका जो है इंट्रोड्यूस किसने किया था, तो लॉर्ड वेलेजली ने, है ना। लॉर्ड वेलेजली जो है ये जो है आपका इंट्रोड्यूस किया था आ, सहायक संधि को, और इसका जो है Ruling period जो था आपका 1798 से जो है आपका 1805 था। नेक्स्ट अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्या है, sir John Barley. Sir John Barley जो है आपका 1805 से जो है 1807 तक जो है ये जो है शासन किया था। और इसके समय में जो है आपका जो है एक बहुत ही इम्पोर्टेंट जो है एक ट्रेजिडी जो है घटी थी, और वो क्या था, तो 1806 में जो है आपका वेलोर में जो है आपका सिपाही विद्रोह हुआ था, है ना। इसके इसके कार्यकाल में जो है एक जो है ट्रेजेडी, एक घटना जो हुआ था वो जो है आपका 1806 में जो आपका वेलोर में जो है एक सिपाही विद्रोह हुआ था। नेक्स्ट है आपका लॉर्ड मिंटो प्रथम, है ना। लॉर्ड मिंटो प्रथम जो है इसका जो है Ruling period है आपका है सेवनटीन सॉरी 1807 से जो है आपका 1813 तक, है ना। 1807 से जो है आपका 1813 तक जो है आपका ये लॉर्ड मिंटो प्रथम का जो है ये कार्यकाल था। और इसके कार्यकाल में जो है आपका रंजीत सिंह और अंग्रेज के बीच जो है आपका जो है अमृतसर की संधि हुई थी, है ना। इसके कार्यकाल के बीच में जो आपका जो आपका सिख जो है आपका सिख एम्पायर जो था उसके जो रंजीत सिंह जो थे उनके उनके और अंग्रेजों के बीच जो है आपका जो है 1809 में जो है आपका जो है अमृतसर की जो है संधि हुई थी, ट्रीटी ऑफ अमृतसर। नेक्स्ट अब हम लोग देखेंगे कि अब कौन कौन से जो है वो आपके जो है बंगाल के governor जो है जनरल जो थे वो थे। तो देखिए नेक्स्ट है आपका जो है वो है लॉर्ड हास्टिंग। लॉर्ड हास्टिंग जो है इनका जो कार्यकाल जो है आपका 1813 से लेकर के जो है आपका 1823 तक है ना, है ना। लॉर्ड हास्टिंग जो है इनका जो है कार्यकाल जो है आपका 1813 से जो है आपका 1830 1823 तक का है जो आपका। और इनके काल कार्य इनके कार्यकाल के समय में जो है आंग्ल नेपाल युद्ध हुआ था आपका 1814 से लेकर के जो है 16 के बीच में। प्लस जो है आपका संगोल की संधि हुई थी, है ना। ये सब जो है इनके समय में जो है कि जो है इम्पोर्टेंट जो है घटना है।
नेक्स्ट जो है वो हमका, हमारा जो है वो लॉर्ड एमहर्स्ट है है ना। लॉर्ड एमहर्स्ट जो है ये जो है इनके बारे में है कि इनका जो है Ruling period है जो आपका 1823 से जो आपका 1828 तक का है। और इनके समय में जो है आपका प्रथम आंग्ल वर्मा युद्ध हुआ था, है ना। प्रथम जो है आपका फर्स्ट आंग्ल वर्मा युद्ध हुआ था इनके कार्यकाल के दौरान में। फिर आपका जो है नेक्स्ट अब हम लोग देखेंगे, देखिए भारत का governor general. अब जो है जो बंगाल का governor general था वो जो है अब बंगाल का नहीं, अब जो है भारत का governor general कहलाने लगा। तो देखिए पहला जो है यहाँ जो है आपका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाएगा कि भारत का जो है प्रथम governor general कौन था, तो आंसर हो जाएगा लॉर्ड विलियम बेंटिंक, है ना। देखिए लॉर्ड विलियम बेंटिंक जो है आपका इसके समय में जो है भारत बंगाल का governor general कहलाने जो कहलाते थे, अब जो है वो भारत का governor general कहलाने लगे। तो देखिए यहाँ पे जो है लॉर्ड विलियम विलियम बेंटिंक जो थे इनके कार्यकाल जो है कब से कब तक था, तो 1828 से जो आपका 1835 तक का है, है ना। 1828 से जो आपका 1835 तक का है। और लॉर्ड विलियम बेंटिंक जो है इन, इन इनके कार्यकाल के समय में भी जो है बहुत सारे जो है डेवलपमेंट हुए थे और बहुत सारे जो है चेंजिंग हुए थे। जैसे कि लॉर्ड विलियम बेंटिंक के समय में ही जो है आपका कि राजा राम मोहन रॉय के सहयोग से जो है आपका जो है 1829 में जो है आपका जो है सती एक्ट जो था आपका, उस पर जो है आपका बैंड लगाया गया था ना, उसे जो है गैर कानूनी घोषित किया गया था सती एक्ट पे। और किस अधिवेशन के दौरान के तहत, तो आपका जो है सत्रहवें अधिवेशन के तहत जो है आपका जो है 1829 में जो है आपका जो है सती प्रथा को जो है गैरकानूनी अवैध घोषित कर दिया गया था लॉर्ड विलियम बेंटिंक के कार्यकाल में राजा राम मोहन राय के सहयोग से। अब जो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि लॉर्ड विलियम बेंटिंक जो है ये भारत के जो है प्रथम governor general थे, है ना। भारत के जो है प्रथम governor general कौन थे, तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक। फिर आपका यहाँ पे है आगे, आगे हम लोग देखेंगे कि सर चार्ल्स मे मेटकॉफ, है ना, सर चार्ल्स मेट आपका जो है मेट मेटकॉफ जो है इनके बारे में, तो इनका जो है आपका जो है Ruling period जो है वो आपका एटीन सॉरी देखिए आपका इनका जो रोलिंग Ruling period जो है आपका सर चार्ल्स चार्ल्स मेटकॉफ का जो है आपका 1835 से जो आपका 1836 तक का है ना, 1835 से जो आपका 1836 तक का है। और इनके समय में जो है आपका क्या कहा जाता है कि इसने अपने जो है एक वर्ष के कार्यकाल में जो है प्रेस पर नियंत्रण हटा दिया था, है ना। जैसे कि प्रेस पे जो है आपका जो है जो ब्रिटिश जो थी सरकार जो है उस पर जो है बैंड लगा के रखी थी। तो जब सर चार्ल्स मेटकॉफ जब इनका जो है आपका कार्यकाल था तो इसने जो अपने कार्यकाल के दौरान में जो है प्रेस पर जो है आपका नियंत्रण हटा दिया था, इसलिए जो इसे भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है। देखिए यहाँ पे जो बहुत ही एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि भारतीय प्रेस का जो है मुक्तिदाता किसे कहा जाता था, तो यहाँ जो आंसर हो जाएगा सर चार्ल्स जो आपका मेटकॉफ है ना, सर चार्ल्स मेटकॉफ जो थे, इसे जो है भारतीय प्रेस का जो है मुक्तिदाता कहा जाता है। और इनका Ruling पीरियड जो था आपका जो है, इनका कार्यकाल जो था आपका जो है वो 1835 से जो है आपका 1836 था। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे लॉर्ड ऑकलैंड, है ना, लॉर्ड लॉर्ड ऑकलैंड जो है इनका जो पीरियड है आपका जो है ये 1836 जो से जो है आपका 1842 तक का है, है ना, 1836 से जो है आपका 1842 तक का है। और इनके समय में जो है क्या इंपॉर्टेंट घटना घटी होगी, तो इनके समय में कहा जाता है कि 1839 में, 1839 में जो है इन्होंने जो है कलकत्ता से दिल्ली तक जो जीटी रोड जो शेर शाह सूरी के द्वारा जो बनवाया गया था आपका जीटी रोड, उसका उसकी जो है मरम्मत करवाई थी, है ना, उसकी जो है मरम्मत करवाई थी। एक यहाँ इंपॉर्टेंट पॉइंट हुआ। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है आपका लॉर्ड ऑकलैंड के बारे में कि इनके समय में जो है आपका जो है आपका फर्स्ट आंग्ल अफगान वार हुआ था, है ना, फर्स्ट आंग्ल अफगान वार भी जो है इनके टाइम में हुआ था। और वो कब से कब तक हुआ था आपका, तो जो है आपका देखिए एटीन, एटीन थर्टी नाइन से जो है आपका फोर्टी टू तक जो है आपका फर्स्ट आंग्ल अफगान युद्ध हुआ था इनके कार्यकाल के समय में, आपका लॉर्ड ऑकलैंड के समय में। अब नेक्स्ट जो है हमारा देखिए आपका नेक्स्ट जो है आपके भारत के जो है governor जनरल जो थे वो कौन थे, तो लॉर्ड एलन ब्रो, है ना, लॉर्ड एलन ब्रो जो है ये जो है भारत के जो है आपके जो है फोर्थ नंबर के जो है भारत के governor जनरल हुए। तो इनका जो है Ruling पीरियड जो हम लोग अब देखेंगे तो 1842 से जो है आपका 1844 तक का जो है इनका Ruling पीरियड है। और इनके समय में जो है कुछ तो ज़रूर इंपॉर्टेंट हुआ होगा, कुछ तो ज़रूर इनके कार्यकाल में हुआ होगा। तो इनके कार्यकाल में क्या हुआ था वो हम लोग देखेंगे, है ना। इनके कार्यकाल में जो है आपका जो आपका जो है फर्स्ट आंग्ल अफगान युद्ध जो था वो समाप्त हुआ था, है ना। जैसे कि आपका लॉर्ड ऑकलैंड के समय में जो है वो आपका जो 1842 के समय में तक जो चल रहा था, तो ये जो है फिर जो है ये लॉर्ड एलन ब्रो जो है ये बन जाते हैं आपके भारत के governor जनरल। और इनके टाइम में जो है आपका 1842 में जो है आपका फर्स्ट आंग्ल अफगान युद्ध जो था वो समाप्त हुआ था। प्लस यहाँ पे जो है क्या बोल रहा कि दास प्रथा का उन्मूलन इन्हीं के समय में हुआ था, है ना। दास प्रथा का जो उन्मूलन था, दास प्रथा जो सिस्टम थी उस पर जो है उन्मूलन जो है इन्हीं के कार्यकाल में हुआ था। अब है आपका जो है नेक्स्ट जो है देखिए यहाँ पे जो है लॉर्ड होगा, है ना, आपका लॉर्ड लॉर्ड हार्डिंग प्रथम, है ना। लॉर्ड हार्डिंग हार्डिंग प्रथम जो थे इनका कार्यकाल जो है वो कब से कब तक का था, तो 1844 से जो आपका 1848 तक, है ना, 1844 से जो आपका 1848 तक का जो है कार्यकाल जो है ये इनका था लॉर्ड हार्डिंग प्रथम का। और इनके समय की जो है प्रमुख घटना क्या थी, तो नर बलि प्रथा पर जो है प्रतिबंध लगाया था इन्होंने। जो अपने कार्यकाल में जो है आपका नर बलि प्रथा पर जो है इन्होंने जो है प्रतिबंध लगाया था, है ना। किसने? लॉर्ड हार्डिंग प्रथम ने। तो ये जो है आपका क्वेश्चन बन सकता है कि नर बलि प्रथा पर जो है किसने रोक लगाया था, किस governor general ने जो है नर बलि प्रथा पर जो है रोक लगाया था। तो यहाँ पे जो है आपका आपका जो है आंसर क्या हो जाएगा, लॉर्ड हार्डिंग प्रथम ने। फिर इनके समय की जो है एक प्रमुख घटना क्या थी कि इनके कार्यकाल में जो है आपका प्रथम आंग्ल सिख युद्ध हुआ था, है ना। 1848 से जो है आपका 46 के बीच में जो है आपका फर्स्ट जो है आपका आंग्ल सिख वार हुआ था, है ना। आपका 18 जो है आपका 1848 से जो आपका 40, सॉरी 48 नहीं होगा यहाँ पे 44 होगा। 1844 से जो है आप, आपका 46 के बीच में जो आपका जो है आंग्ल आंग्ल युद्ध हुआ था, प्रथम सिख आंग्ल युद्ध जो है, और इन्होंने जो नरबलि प्रथा पर जो है रोक लगाया था। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं, देखिए Lord Dalhousie, है ना। Lord Dalhousie के बारे में अब हम लोग देखेंगे कि Lord Dalhousie जो है इसके बारे में हम लोग अब जानेंगे। तो Lord Dalhousie जो है इनका देखिए कार्यकाल जो है ये आपका 1848 से जो है आपका 1856 तक जो है का जो है इनका कार्यकाल है। और Lord Dalhousie जो है ये भी जो है बहुत ही फेमस थे और इन्होंने जो है अपने कार्यकाल में जो है बहुत सारे डेवलपमेंट किए थे और इनका एम था कि ब्रिटिश साम्राज्य का जो है विस्तार करना है, है ना। ये जो है अपने कार्यकाल में जो है ये ब्रिटिश साम्राज्य को जो है बहुत ही अच्छे तरीके से जो है विस्तार करते हैं। इन्होंने जो है एक नीति अपनाई थी आपका Doctrine of lapse, जिसे गोद निषेध प्रणाली कहते हैं, है ना। डॉक्ट्रिन ऑफ जो है आपका ऑफ लैप्स जो है इन्होंने अपनाया था और इस दौरान जो इसके वजह से जो है आपका जो है इन्होंने इस पॉलिसी के दौरान जो है इन्होंने जो है आठ स्टेट को जो है आपका ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया था, जिसमें आपका झांसी भी जो है आपका इंक्लूड है, सतारा, है ना। ये सब जो है आपका जो स्टेट था, आपका राज्य जो था, इसे जो है आपका इसने जो है अपने Doctrine of lapse policy के तहत जो है इसे अपने साम्राज्य में मिला लिया था। प्लस जो है इसे जो है इसने Doctrine of lapse को जो है आपका व्यापकता का व्यापक का सिद्धांत भी कहा जाता है, गोद निषेध प्रणाली भी कहा जाता है, चुप का सिद्धांत भी कहा जाता है ना। नाम जो है बहुत सारे हैं लेकिन है वो एक ही। और इसे जो है इंट्रोड्यूस किसने किया था, तो Lord Dalhousie ने। फिर जो है आपका Lord Dalhousie जो है देखिए ये जो है कहीं Lord Dalhousie को जो है आपका 1857 के रिवॉल्ट का जो है रिस्पॉन्सिबल भी माना जाता है कि Lord Dalhousie के वजह से ही जो है आपका 1857 का रिवॉल्ट हुआ था। मतलब कहने का मतलब हमारा यहाँ पे ये है कि रिवॉल्ट जो है आपका जो है 1857 का रिवॉल्ट के लिए जो है आपका तैयारियाँ तो समझिए पहले से चल रही थी, लोगों में आक्रोश जो है वो पहले से था और चिंगारी जो है वो आपका कहीं ना कहीं जो है वो भड़कने की जो देर थी, तो आपका जो है Lord Dalhousie की जो बहुत सारी नीतियाँ थी और वो नीतियाँ भी जो है कहीं ना कहीं जो है आग में घी का काम कर रही थी। तो इसलिए जो है इसे भी जो है आपका 1857 के रिवॉल्ट के लिए जो है रिस्पॉन्सिबल माना जाता है। इसका Ruling period 1848 से जो आपका 1856 तक था।
इसने जो है अपने शासनकाल के दौरान में जो है जैसे कि सेना का जो मुख्यालय जो था उसे शिमला स्थापित कर दिया था। फिर जो है आपका जो तोपखाना जो था आपका कोलकाता में, उसे जो कोलकाता से जो है मेरठ जो है आपका स्थानांतरित कर दिया था। इसने जो है आपका जो है जैसे कि समर कैपिटल शिमला को बनाया था। इसने अपने कार्यकाल में जो है बहुत सारे जो है काम किए थे और उसके बारे में जो है मैं आपको जो है एक वीडियो बना चुकी हूँ Lord Dalhousie के बारे में, और आप अगर उसे देखोगे तो है जो आप Lord Dalhousie के बारे में आपको सारे इन्फॉर्मेशन जो है उसमें मिल जाएंगे। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है उसका लिंक मिल जाएगा और आप उस लिंक के थ्रू जो है हमारे इस वीडियो को आप देख सकते हैं और Lord Dalhousie से जुड़ी जितनी भी जानकारियाँ हैं आपको उस वीडियो में मिल जाएंगी। इसलिए मैं ज़रूर कहूँगी कि आप जो है हमारे उस वीडियो को एक बार ज़रूर देखिएगा ताकि जो है आपका जो है कॉन्सेप्ट जो है वो पूरे अच्छे तरीके से क्लियर हो जाए और आपको बहुत कुछ जानने को मिले। नेक्स्ट अब हम लोग देखेंगे जो है, देखिए नेक्स्ट जो है अब आपका viceroy आ गया है ना। नेक्स्ट जो है आपका viceroy है ना। अभी तक हम लोग ने क्या क्या डिस्कस किया, बंगाल का governor, बंगाल का governor general, भारत का जो है governor general. अब हम लोग डिस्कस करेंगे viceroy पे। अब हमारा जो टॉपिक है वो है viceroy पे। Viceroy पे देखिए सबसे पहला viceroy है ना, यहाँ पे जो है आपका क्वेश्चन बन जाएगा कि भारत का प्रथम viceroy कौन था, तो लॉर्ड कैनिंग है ना। जैसे डलहौजी जो है आपका 1856 तक जो है ये रहा, तो ये जो है भारत का क्या कहलाया, भारत का governor general. इसका कार्यकाल जो है समाप्त हो जाता है 1856 में। अब जो है 1856 में जो है लॉर्ड कैनिंग आता है, है ना। 1856 में जो है लॉर्ड कैनिंग आता है आपका। फिर जो है आपका लॉर्ड कैनिंग के आने के बाद जो है ये इस समय तक जो है ये, ये भी जो है आपका भारत का governor general कहला रहा है। लेकिन आपका जो है 1857 का जो रिवॉल्ट हुआ और 1857 के रिवॉल्ट के बाद जो है आपका 1858 में जो है आपका अब भारत के governor general को जो है चेंज कर दिया गया। मतलब कि अब भारत के governor general को क्या कहा जाने लगा, viceroy कहलाने जाने लगा। तो लॉर्ड कैनिंग जो है पहले से कार्यरत था आपका, तो अब जो है ये कार्यरत तब पहले से था, तो ये जो है जब पहले जो है ये governor general कहलाता था भारत का, अब यही जो है आपका viceroy कहलाने लगा। तो यहाँ पे जो है आपका दो क्वेश्चन जो है बन जाता है कि भारत का जो है अंतिम governor general जो है वो कौन था, तो लॉर्ड कैनिंग। भारत का प्रथम viceroy कौन था, तो लॉर्ड कैनिंग, है ना। नाम एक ही है बट यहाँ पे जो है दो क्वेश्चन बन रहे हैं आपका कि भारत का जो है प्रथम जो है प्रथम नहीं सॉरी अंतिम governor general जो है वो कौन था, तो आपका लॉर्ड कैनिंग होगा। और भारत का प्रथम जो है viceroy कौन था, तो लॉर्ड कैनिंग ही होगा। क्यों? क्योंकि जो है आपका जो है 1857 में जो है आपका जो रिवॉल्ट हुआ था 1857 में, और इसका जो जो भी परिणाम निकला था जो है इससे जो है आपका 1858 में जो है विक्टोरिया के थ्रू जो है आप, आपका जो है एटीन एटीन फिफ्टी एट में जो है आपका जो है प्रोक्लेमेशन मतलब घोषणा पत्र जो निकाला गया था, उसमें जो है ये घोषणा की गई थी कि जो है आप जो है viceroy जो है सॉरी भारत का governor general जो है वो अब जो है आप viceroy कहलाएगा। मतलब बहुत सारे जो है चेंजिंग किए गए थे 1858 के जो है सेवन के रिवॉल्ट के बाद जो है, तो इसीलिए जो है आपका जो है, जो governor general का पोस्ट था उसे जो है वायसराय कहा जाने लगा। तो लॉर्ड कैनिंग जो है ये जो है भारत का जो है प्रथम वायसराय कहलाया और इसका Ruling पीरियड जो था वो 1856 से जो है, जो है आपका 1862 तक का था, है ना। इसके शासनकाल के दौरान में जो है कुछ तो जो है ज़रूर इंपॉर्टेंट घटना घटी हुई होगी। तो देखिए लॉर्ड कैनिंग के समय में 1856 में जो है, देखिए लॉर्ड कैनिंग के समय में जो है आपका 1856 में जो है विधवा पुनर्विवाह अधिनियम जो है पारित हुआ था, है ना। विधवा पुनर्विवाह अधिनियम जो है ये पारित हुआ आपका 1856 में। फिर जो है आपका कि जो व्यापकता का जो सिद्धांत था आपका Doctrine of lapse, उसे जो है समाप्त कर दिया गया था, है ना। जो डलहौजी जो है आपका जो है Doctrine of lapse को लाया था, तो इसके कार्यकाल के समय में जो है उस जो सिद्धांत को जो है समाप्त कर दिया गया था। प्लस कैनिंग के समय में जो है इंडियन हाई कोर्ट एक्ट पारित हुआ, जिसके द्वारा जो है बम्बई, कलकत्ता एवं मद्रास में जो है एक एक जो है उच्च न्यायालय स्थापित किए गए थे, है ना। आपका कब, तो 1856 में ही। अब हम लोग जो है नेक्स्ट देखेंगे सर जॉन लॉरेंस के बारे में। सर जॉन लॉरेंस इनका जो है पीरियड जो है आपका 1862 से जो है आपका 1863 तक का है, 1862 से जो है आपका 1863 तक का था। और इनके कार्यकाल में जो है एक जो है महत्वपूर्ण घटना जो हम कह सकते हैं कि क्या हुई थी, तो इसने वा-, वहाबी आंदोलन का दमन किया था, ना। वह, वहाबी आंदोलन जो था उसका जो है इसने दमन किया था। और यहाँ पे क्या बोल रहा है कि 1863 में जो है धर्मशाला में जो है इनकी मृत्यु हो जाती है। धर्मशाला कहाँ है, तो हिमाचल प्रदेश में है ना। वहाँ पे जो है स्टेडियम भी जो है आपका बहुत बड़ा सा स्टेडियम के लिए जाना जाता है। तो हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में जो है आपका 1863 में जो है इनकी डेथ हो जाती है। नेक्स्ट जो है देखिए आपका क्या है, नेक्स्ट जो है आपका लॉर्ड एल्गिन प्रथम, है ना। लॉर्ड एल्गिन प्रथम जो है इनका पीरियड जो है देखिए आपका क्या है, तो एटीन, एटीन, सिक्सटी थ्री से जो है आपका 1869 तक का है, है ना। 1863 से जो है आपका यहाँ जो है आपका 1869 तक का है। यहाँ पे जो है स्टूडेंट फ्रेंड यहाँ पे जो है एक मिस्टेक हुआ है, और ये मिस्टेक हमारा क्या है कि ये जो है आपका अप एंड डाउन हो गया है। सर जॉन लॉरेंस जो है और जो है आपका फिर जो है लॉर्ड एल्गिन प्रथम जो है, इन दोनों का जो है Ruling पीरियड जो है ये आपका जो ऊपर नीचे हो गया है। मतलब कि लॉर्ड एल्गिन प्रथम जो है इनका जो है Ruling पीरियड जो है ये आपका सिक्सटीन, एटीन सिक्सटी टू होगा, और सर जॉन लॉरेंस जो है इनका जो है Ruling पीरियड जो है आपका 1863 होगा। ये हमारा जो है यहाँ पे मिस्टेक हुआ है और आ, मैं इसके लिए जो है आपसे सॉरी बोलती हूँ। आप जो है मैं इसे अब फिर से जो है आपको समझा देती हूँ और फिर से जो हम लोग अब देखेंगे इसे कि सर जॉन लॉरेंस जो थे इनका जो है Ruling पीरियड जो था ये आपका 1863 से जो है आपका 1869 तक का था, है ना। और इनके शासनकाल में जो है आपका क्या इंपॉर्टेंट रहा, तो इनके समय में जो है आपका एटीन 1865 में जो है भूटान ने ब्रिटिश साम्राज्य पर आक्रमण कर दिया था। प्लस यहाँ पे एक और इम्पोर्टेंट चीज़ हम लोग क्या देखेंगे कि प्रथम समुद्री टेलीग्राफ सेवा शुरू की गई थी, है ना। इनके शासनकाल में जो है आपका जो है प्रथम जो है आपका जो है टेलीग्राफ सेवा, जो समुद्री टेलीग्राफ सेवा जो है वो स्टार्ट किया गया था। फिर जो है आपका सर जो है आपका एंग्लिन के बारे में हम लोग देखेंगे कि एंग्लिन जो है इनका पीरियड जो है आपका 1862 से जो है आपका 1863 तक का था। और इनके समय में जो है आपका जो वही चीज़ हुआ था कि धर्मशाला में जो है इनकी मृत्यु हो गई थी और इन्होंने जो है वहाबी आंदोलन का जो है दमन किया था, है ना। तो मृत्यु जो है किसकी हुई थी आपका लॉर्ड एंग्लिन प्रथम का जो है आपका जो है नहीं सर जॉन जो, हाँ सॉरी इन्हीं की जो है मृत्यु हुई थी लॉर्ड एंग्लिन प्रथम की जो है आपका जो है 1863 में। अब हम लोग नेक्स्ट देखेंगे लॉर्ड मेयो के बारे में, है ना। नेक्स्ट जो हमारा जो है लॉर्ड मेयो जो है इनका जो है देखिए कार्यकाल क्या है 1869 से जो है आपका 1872 तक का है, है ना। लॉर्ड मेयो जो है इनके समय में जो है अजमेर में जो है आपका मेयो कॉलेज जो है स्थापित किया गया था, है ना। अजमेर में जो है मेयो कॉलेज मेयो कॉलेज जो है स्थापित किया गया था। प्लस आपका जो है 1872 में जो है कृषि विभाग की स्थापना की गई थी, है ना। कृषि विभाग की स्थापना किसके कार्यकाल में हुई थी, तो लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में। नेक्स्ट जो है हमारा जो है लॉर्ड नॉर्थ नॉर्थ आपका जो है बुक, बुक्र, है ना, नॉर्थ लॉर्ड नॉर्थ आपका जो है बुक जो है आपका इसका जो है कार्यकाल जो है आपका 1872 से जो है आपका 1876 तक का है। और इनके समय में जो है आपका कूका आंदोलन जो है इसी के समय में हुआ था, है ना। इनके समय में जो है आपका कूका आंदोलन हुआ था। प्लस जो है इन्होंने जो है आपका लॉर्ड ने घोषणा किया था कि मेरा उपदेश करों को हटाना तथा अनावश्यक वैधानिक कार्रवाइयों को बंद करना है, है ना। उनका कहना था कि मेरा उपदेश जो है, इन्होंने अपने कार्यकाल के समय में जो है एक उपदेश दिया था, एक जो है महत्वपूर्ण घोषणा की थी कि मेरा उपदेश है करों को हटाना तथा अनावश्यक वैधानिक कार्रवाइयों को बंद करना है। नेक्स्ट है आपका जो है लॉर्ड लिटन, है ना। लॉर्ड लिटन के बारे में अब हम लोग देखेंगे कि लॉर्ड लिटन जो है इनका कार्यकाल जो है आपका एटीन सिक्स सेवेंटी सिक्स से जो है आपका कब से कब तक है, तो एटीन सेवेंटी सिक्स से जो है आपका एटीन एटी तक का है, है ना। लॉर्ड लिटन जो है इनका जो कार्यकाल जो है ये आपका जो है ये है आपका 1876 से जो है आपका 1880 तक का। अब इनके समय में जो है क्या इंपॉर्टेंट हुआ होगा, तो इनके समय में हम लोग जानेंगे कि लॉर्ड लिटन ने अलीगढ़ में जो है एक मुस्लिम एंग्लो प्राच्य महाविद्यालय की स्थापना की थी, है ना। लॉर्ड लिटन लिटिन जो था इसने जो अपने कार्यकाल में जो है एक जो है आपका महाविद्यालय को जो है स्थापित किया था। प्लस जो है यहाँ पे एक चीज़ और है कि ब्रिटेन की महारानी विक्टोरिया जो थी उन्होंने केसरी हिंद की उपाधि से सम्मानित करने के लिए दिल्ली के दरबार में जो है आयोजन किया गया था ना। आपका एक जनवरी जो है आपका एटीन।
सेवनटीन सेवन को जो है ब्रिटिश की महारानी विक्टोरिया जो थी उसको, विक्टोरिया को जो है केसरे हिंद की उपाधि से सम्मानित करने के लिए दिल्ली में दरबार आयोजित किया गया था। मतलब कि दिल्ली में दरबार जो है आपका जो है आयोजित किया, कब किया गया था पहला, तो आपका जो हो जाएगा 1877। फिर जो है आपका जो है नेक्स्ट अब हम लोग देखेंगे कि नेक्स्ट कौन है, तो नेक्स्ट जो है आपका लॉर्ड रिपेन है, है ना। लॉर्ड रिपेन जो है ये नेक्स्ट हैं और इनके, इनका जो कार्यकाल जो है आपका 1880 से जो है आपका eighteen forty eight, eighteen, sorry, eighteen, eighty four तक का है। 1880 से जो है आपका एटीन, एटी फोर तक का है। और लॉर्ड रिपन का जो है, के समय में जो है प्रमुख घटना क्या थी, तो इनके समय में जो है आपका 1881 में जो है आपका प्रथम कारखाना अधिनियम लाया गया था, है ना। इनके समय में जो है आपका प्रथम कारखाना अधिनियम लाया गया था और इनके समय में ही जो है आपका जनगणना करवा, करवाई गई थी। मतलब कि 1881 में जो है भारत में जो है पहली बार जो है जनगणना नियम जो था आपका कि सर्वप्रथम नियमित जनगणना करवाई गई थी। तब से लेकर अब तक प्रत्येक वर्ष जो है आपका 10 साल के अंतराल में जो है जनगणना होता है। तो मतलब कि जो है जनगणना की शुरुआत जो है वो कब की हुई थी भारत में, तो 1881 से, है ना। 1881 में जो है से जो है आपका भारत में जो है जनगणना की शुरुआत हुई थी। और इस साल भी जो है हमारा जनगणना का ही टाइम था, बट जो है आपका जो है ये लॉकडाउन की वजह से जो है ये अभी जो है पोस्टपोन्ड है। अब जो है आगे हम लोग देखेंगे लॉर्ड जो है कौन है, वो तो लॉर्ड डफरिन है, है ना। लॉर्ड डफरिन इनका जो है कार्यकाल जो है आपका 1884 है और 1884 से जो लेकर के जो है आपका इनका एटीन, एटीन एटी एट तक का जो है इनका कार्यकाल है। और इस जो है 1888 के कार्यकाल के दौरान में जो है इनके समय में क्या हुआ था लॉर्ड डफरिन के समय में, तो इनके समय में जो है आपका जो है थर्ड, है ना, थर्ड जो है आपका एंग्लो बर्मा वार हुआ था, है ना। थर्ड एंग्लो बर्मा वार जो है इनके कार्यकाल में जो हुआ था। और इन्हीं के समय में जो है आपका जो है लॉर्ड डफरिन के समय में ही जो है आपका जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है एक घटना हुई थी, हम कह सकते हैं, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट घटना इसलिए कहेंगे कि लॉर्ड डफरिन के समय में ही जो है आपका 1885 में जो है आपका जो है किस चीज़ की, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी, है ना। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना जो है किसके कार्यकाल में हुई थी, तो लॉर्ड डफरिन के कार्यकाल में 1885 में, है ना। और कब हुई थी, तो 28 दिसंबर को, है ना। 28 दिसंबर को जो है आपका कांग्रेस की स्थापना हुई थी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। उस समय जो है governor general कौन था, तो लॉर्ड डफरिन था। नेक्स्ट अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट जो है वो कौन है, तो नेक्स्ट जो हमारा है जो है वो है लॉर्ड लेसडाउन, है ना। लॉर्ड लेसडाउन जो है इनका जो है कार्यकाल जो है आपका 1888 से जो है आपका 1894 तक का है, है ना। 1888 से जो है आपका 1894 तक का इनका कार्यकाल जो है, और इनके समय में जो है क्या हुआ था उसे अब हम लोग जानेंगे। तो भारत और अफगानिस्तान, अफगानिस्तान के मध्य जो है सीमा रेखा जो है आपका डूरंड रेखा का निर्धारण इन्हीं के समय में हुआ था, है ना। आपका जो है भारत और अफगानिस्तान के बीच में जो आपका डूरंड रेखा जो है उनका उस सीमा का निर्धारण जो है ये इन्हीं के कार्यकाल में हुआ था। लॉर्ड आपका जो है लेस डाउन है ना, लॉर्ड लेस डाउन जो थे इनके कार्यकाल में जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट काम हुआ था आपका जो है क्या, तो भारत और अफगानिस्तान के जो मध्य जो सीमा रेखा है जो आपका डूरंड रेखा, उसका जो है निर्धारण हुआ था। नेक्स्ट अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट कौन है, तो लॉर्ड एग्लिन टू है, है ना, लॉर्ड एग्लिन टू है। और इनका जो इनके कार्यकाल को हम लोग देखेंगे कि 1894 से जो आपका 1899 तक का जो है इनका कार्यकाल है। और 1899 तक के कार्यकाल में जो इन्होंने क्या किया था, तो भारत को तलवार के बल पर विजित किया गया था, है ना, और तलवार के बल पर ही इसकी रक्षा की जाएगी, यह कथन इन्होंने कहा था, है ना। इन्होंने जो है कहा था कि भारत को जो है तलवार के बल पर जो है विजित मतलब जीता गया है और तलवार के बल पर ही इसकी रक्षा की जाएगी, ये जो है इन्होंने अपने शासनकाल के दौरान में कहा था। प्लस जो है इनके समय में ही जो है आपका 1859 से लेकर के जो आपका सॉरी 59 नहीं 1895 से जो है आपका 1898 के समय में जो है आपका मध्य प्रदेश, बिहार, पंजाब और जो है मध्य उत्तर प्रदेश जो है आपका ये सब में जो भयानक जो है आपका अकाल पड़ा था, मतलब कि सूखा अकाल जो बोलते हैं वो पड़ा था इनके कार्यकाल के दौरान में। नेक्स्ट जो है हमारा जो है नेक्स्ट है वो है लॉर्ड कर्जन। लॉर्ड कर्जन के बारे में अब हम लोग देखेंगे तो इनका देखिए आपका है 1899 से जो है आपका 1905। लॉर्ड कर्जन जो है ये बहुत ही जो है फेमस है। इसके कार्यकाल के दौरान में भी जो, जो है दो बहुत ही इंपॉर्टेंट घटनाएं हुई थी। पहला घटना क्या था कि पार्टीशन ऑफ बंगाल, है ना, लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में जो है आपका पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ था। इन्होंने जो है बंगाल को दो भागों में बांटने का जो है डिसीजन लिया था और बंगाल को दो भागों में बांटा था। फाइनली जो है वो लेकिन फिर जो है आपका जैसे कि नाइनटीन नाइनटीन इलेवन में जो है इसे वापस ले लिया गया था, है ना। तो यहाँ पे जो है देखिए मैं एक चीज़ और आप लोगों को बता दूं कि बंगाल का जो है विभाजन वो आपका 1905 में हुआ और इसे जो है वापस लिया गया था 1911 में। तो किसके समय में? तो लॉर्ड कर्जन के समय में। लॉर्ड कर्जन के समय में जो है आपका जो है पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ था, बंगाल का विभाजन हुआ था। और लॉर्ड कर्जन ने ही जो है आपका जो कोलकाता में जो आपका स्थित है विक्टोरिया मेमोरियल, वो महारानी विक्टोरिया के आने की खुशी में जो है इसने बिल्ड करवाया था। तो यहाँ पे जो है आप एक ये चीज़ जान जाओगे कि मतलब कि विक्टोरिया मेमोरियल को जो है किसने बिल्ड करवाया था, तो लॉर्ड कर्जन ने। किस खुशी में? तो विक्टोरिया के आने की खुशी में। फिर आप देखिए क्या है कि इसके समय में ही जो भारतीय पुरातत्व विभाग की भी स्थापना की गई थी। लॉर्ड कर्जन के समय में जो है आपका भारतीय जो है पुरातत्व विभाग जो था उसकी जो है स्थापना की गई थी। आ, आपका फिर अब आगे हम लोग देखेंगे लॉर्ड मिंटो टू, है ना। लॉर्ड मिंटो टू जो है इनका जो है कार्यकाल था आपका जो है 1905 से जो आपका 1910 है, है ना, 1905 से जो है आपका 1910 है। और इनके समय में जो है क्या हुआ था अब हम लोग वो जानेंगे। तो 1907 में जो है आपका कांग्रेस में सूरत अधिवेशन हुआ था, आपका जो है कांग्रेस का जो है सूरत जो है आपका अधिवेशन हुआ था कांग्रेस का। और इसी समय जो है आपका जो है कांग्रेस जो है वो दो भागों में बढ़ जाती है, है ना। कब? तो 1907 में जो है आपका कांग्रेस जो है वो दो गुट में बढ़ जाती है ना, कांग्रेस का जो है डिवाइड हो जाता है, दो भाग में बढ़ जाती है आपका, एक गरम दल और एक नरम दल, है ना।
तो किसके समय में? तो लॉर्ड मिंटो टू के समय में। नेक्स्ट है हमारा जो है लॉर्ड हार्डिंग टू है। लॉर्ड हार्डिंग टू इसका जो है 1910 से जो है आपका 1906 है इसका ruling period. Lord Hardinge two से जो है आपका 1910 से जो है 1906, ये थोड़ा जो है वीडियो जो है थोड़ा लंबा हो जाएगा और जो है आपको जो है बोर भी लग रहा होगा, लेकिन जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है जानना कि कौन कौन से रूलर थे और जो है कौन कौन से governor वायसराय थे, तो इसलिए थोड़ा सा तो आपको जो है पेशेंस रखना होगा। तो आइए जो हम लोग अब आगे भी देखते हैं कि लॉर्ड हार्डिंग टू के समय में जो है वो क्या क्या हुआ था, कौन सी जो है मुख्य घटनाएँ जो है घटी थी। तो लॉर्ड हार्डिंग टू के बारे में जो है हम लोग देखेंगे क्या कि लॉर्ड हार्डिंग टू के समय में ही जो है बंगाल का जो पार्टीशन था, है ना, उसे जो है वापस लिया गया था 1911 में, है ना। 1911 में जो है पार्टीशन किया गया था। प्लस इसी के शासनकाल में जो है आपका कोलकाता से जो है आपका जो है आपका कोलकाता से जो है दिल्ली जो है आपका जो है कैपिटल को जो है शिफ्ट किया गया था, है ना। कैपिटल को जो है आपका शिफ्ट किया गया था, दिल्ली दरबार जो है आयोजित किया गया था इसके कार्यकाल में। बंगाल विभाजन को रद्द किया गया था, है ना। तो ये सब सारी प्रमुख घटनाएं जो है लॉर्ड हार्डिंग टू के समय में हुई थी। 1911 में जो है आपका जो है कोलकाता से जो है दिल्ली को जो है आपका जो है कैपिटल शिफ्ट किया जाता है और उसी जो है आपका समय में जो है 1911 में ही जो है आपका जो है बंगाल का पार्टीशन को भी जो है वापस ले लिया जाता है। अब हम लोग नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट हमारा लॉर्ड चैम्सफोर्ड, है ना। लॉर्ड चैम्सफोर्ड जो है इनके बारे में अब हम लोग जानेंगे। तो इनका जो है देखिए कार्यकाल है आपका 1916 से जो आपका 1921 है। 1916 से जो आपका 1921 है किनका कार्यकाल? तो लॉर्ड चैम्सफोर्ड का। लॉर्ड चैम्सफोर्ड जो है इनका कार्यकाल जो है आपका, और इनके समय में जो क्या हुआ था उसके बारे में हम लोग जानेंगे। तो कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में जो है आपका 1916 में, है ना, 1916 में जो है कांग्रेस का जो है आपका लखनऊ अधिवेशन जो हुआ था, इसमें जो है कांग्रेसियों का जो है एकीकरण हो गया था। मतलब कि जो दो दो गुट में जो बट गए थे, है ना, आपका कब 1907 में, वो जो है 1906 में जो है वो फिर से एक हो जाते हैं। प्लस जो है मुस्लिम लीग के साथ भी जो है समझौता हो जाता है। और इसके अलावा और क्या होता है, तो रॉयल एक्ट भी जो है आपका लॉर्ड चैम्सफोर्ड के समय में ही आता है 1919 में, है ना। 1919 में जो है आपका आपका जो है लॉर्ड चैम्सफोर्ड के समय में ही जो आपका 1919 में जो आपका जो है रॉयल एक्ट जो है वो पारित हो जाता है। प्लस जो है जालियांवाला बाग ट्रेजेडी जो था वो घटता है। महात्मा गांधी जो है असहयोग आंदोलन, खिलाफत आंदोलन, ये सब सारी चीज़ों की जो शुरुआत करते हैं। तो ये सब सारी मुख्य घटनाएं जो हैं वो लॉर्ड चैम्सफोर्ड के समय में हुई थी, है ना। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपका कि लॉर्ड चैम्सफोर्ड के समय में जो जो घटना होती है उसे जो है याद रखना। क्या? तो असहयोग आंदोलन, खिलाफत आंदोलन, रॉयल एक्ट, है ना, फिर मुस्लिम लीग का जो है समझौता होना कांग्रेसियों के साथ, फिर जो है आपका कांग्रेस जो दो गुट में थी उनका जो है एक साथ आना, ये सब सब जितनी भी घटनाएँ घटी थी वो जो है आपका जो है लॉर्ड चेम्सफोर्ड के शासनकाल में हुई थी। अब जो है नेक्स्ट हम लोग देखेंगे, नेक्स्ट जो है वो आपका लॉर्ड रीडिंग है, है ना। लॉर्ड रीडिंग जो है आपका नेक्स्ट है और इनके बारे में हम लोग जानेंगे। तो इनका जो है आपका कार्यकाल जो है आपका 1921 से जो है आपका 1921 से जो है आपका 1926 है। अब यहाँ देखिए 1921 से जो 1926 है तो इसमें जो हम लोग देखेंगे कि प्रमुख घटना जो थी वो क्या क्या थी। तो असहयोग आंदोलन जो आपका 1920 में जो स्टार्ट हुआ था, ये जो आपका 1922 में जो है समाप्त हो जाता है, मतलब इसे गांधी जी जो है वापस ले लेते हैं। तो मतलब ये घटना भी जो है मतलब इन्हीं के शासनकाल में हुआ, है ना। प्लस जो है आपका नाइनटीन हंड्रेड, 1923 में, है ना, चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू मिलकर के जो है आपका स्वराज पार्टी की जो है आपका स्थापना करते हैं, स्वराज पार्टी की स्थापना करते हैं 1923 में। ये इनके समय की जो है एक मुख्य घटना है। प्लस जो है अब हम लोग एक और चीज़ जानेंगे कि जो आपका जो चौरी चौरी जो इंसिडेंट हुआ था आपका, ये इन्हीं के समय में हुआ था, है ना। ये किसके समय में, तो लॉर्ड रीडिंग जो थे इनके कार्यकाल में हुआ था आपका क्या, तो चौरी चौरा इंसिडेंट, असहयोग आंदोलन का वापस लेना और जो है ट्वेंटी, नाइनटीन ट्वेंटी थ्री में जो है आपका स्वराज पार्टी की स्थापना करना, ये सब सारा जो है इन्हीं के समय में हुआ था। नेक्स्ट जो है आपका लॉर्ड इरविन है, है ना। नेक्स्ट जो है आपका लॉर्ड इरविन है 1926 से जो है आपका 1931 है। लॉर्ड इरविन के बारे में क्या है कि 1928 में इन इसके कार्यकाल में जो है आपका जो है 1928 में जो है आपका 1928 में जो है साइमन कमीशन जो है ये आया था भारत, है ना। और इसका जो है बहुत विरोध भी हुआ था, बहुत बुरे तरीके से प्रदर्शन किया गया था, साइमन कमीशन गो बैक करके जो है इस नारा दिया गया था। और इसी दौरान जो है ला, लाला लाजपत राय की जो है पंजाब में जो है आपका जो है मृत्यु हो जाती है, है ना। लाठीचार्ज के दौरान में जो है ये जो जो विरोध कर रहे थे साइमन कमीशन का, उस दौरान जो है ब्रिटिश जो है वो लाठीचार्ज कर देती है और इस दौरान जो है इनकी जो है डेथ हो जाती है। और इन्होंने ये भी कहा था कि मेरे शरीर पे पड़ने वाली जितनी भी लाठियां हैं वो जो है व्यर्थ नहीं जाएंगी, ऐसा करके जो इन्होंने जो है कहा था। तो ये सब जो है जो घटनाएं जो थी वो जो है लॉर्ड इरविन के समय में हुआ था। लॉर्ड इरविन के समय में जो है आपका जो है देखिए लॉर्ड इरविन जो है इनके समय में ही जो है लॉर्ड इरविन के समय में एक और घटना घटी थी आपका जो है गोल राउंड टेबल, है ना, आपका जो है गोलमेज सम्मेलन जिसे कहते हैं वो हुआ था आपका। तीन जो है तीन राउंड गोल में सम्मेलन हुए थे और इसमें से जो है दो को जो है ब्रिटिश इंडियन जो थे, ब्रिटिश नहीं इंडियन जो थे उन्होंने जो है आपका जो किट कर दिया, मतलब कि वो जो छोड़ दिए थे उसको जो है उसका विरोध किए थे। और सेकंड जो था उसमें जो है गांधी जी जो है भाग लेते हैं, है ना, लेकिन जो है वो भी सक्सेस नहीं होता है, गांधी जी बीच से ही जो है उठ करके चले आते हैं आपका। फिर जो है आपका जैसे कि गांधी जी जो है आपका नाइनटीन थर्टी में जो है आपका जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन को स्टार्ट करते हैं, आपका जो है सब नमक बन का कानून तोड़ते हैं और उस जो है उन्होंने जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन जो स्टार्ट किया था। और इसी बीच जो है आपका लॉर्ड इरविन गांधी और इरविन समझौता होता है और कब तो 1931 में। और इस समझौते के बाद जो है गांधी जी जो सविनय अवज्ञा आंदोलन को वापस ले लेते हैं और वो 1931 में जो है आपका जो सेकेंड राउंड टेबल जो था, गोलमेज सम्मेलन जो था, उसमें जो है ये पार्टिसिपेट करते हैं और ये जो है आपका जो है विदेश जाते हैं और वहाँ जाकर के जब इन्हें जो है संतुष्ट नहीं होते हैं तो ये जो बीच से ही जो है ये छोड़ करके जो है चले आते हैं। अब जो है फिर वापस आकर के जो फिर से जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन को स्टार्ट कर देते हैं। तो ये सब सारी घटनाएँ जो है किसके कार्यकाल में हुई थी? तो लॉर्ड इरविन के। अब जो है नेक्स्ट हम लोग देखेंगे कि नेक्स्ट कौन है, तो नेक्स्ट है आपका लॉर्ड वेलिंगटन, है ना। लॉर्ड वेलिंगटन जो है ये नेक्स्ट है और इनका कार्यकाल जो है आपका 1931 से जो है आपका, यहाँ 1931 नहीं होगा, 1936 होगा, 1936 है ना। 1931 से जो आपका 1936 तक जो है आपका लॉर्ड विलिंगटन का कार्यकाल था। और इसके समय में जो है देखिए क्या हुआ था, जैसे कि गांधी जी जो है वापस आ जाते हैं और वापस आकर के जो है ये जो है फिर से जो है आपका सविनय अवज्ञा आंदोलन को जो है स्टार्ट कर देते हैं, है ना। तो यहाँ पे जो है होगा कि किसके कार्यकाल के समय में जो है गांधी जी जो है पुनः जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन को जो है स्टार्ट कर देते हैं। तो आपका आंसर हो जाएगा लॉर्ड विलिंगटन। फिर आपका इसमें और इसी में जो है आपको एक चीज़ और जानने को मिलेगा कि बिहार में जो है 1934 में जो है एक भयानक भूकंप भी आया था। इन्हीं के कार्यकाल के समय में जो है आपका जो है भारत सरकार अधिनियम 1935 है ना, आपका जो है 1935 अधिनियम जो है ये लॉर्ड जो है विलिंगटन जो थे इन्हीं के कार्यकाल में जो है आपका जो है पास हुआ था। और हमारे संविधान का जो है में जो है ये आपका जो है 1958 1935 का जो है अधिनियम जो था ये हमारे संविधान में, में भी जो है लिया गया है, है ना। 1935 का जो है अधिनियम जो था भारत सरकार अधिनियम, ये इसके इनकी जो भी प्रमुख बातें जो थी वो हमारे संविधान में भी जो है मेंशन है। तो ये किसके कार्यकाल में हुआ था? तो लॉर्ड जो है विलिंगटन के कार्यकाल में हुआ था। नेक्स्ट जो है वो हमारा देखिए नेक्स्ट है लॉर्ड लिन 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 लिथगो, है ना, लिन लिथगो, लॉर्ड लिन लिथगो जो है इनका जो है कार्यकाल जो है आपका 1936 से जो है आपका 1930 1943 है, है ना। लॉर्ड लिन लिन लिथगो जो है इनका जो है आपका कार्यकाल जो है 1936 से जो है आपका 1943 तक का है। और इनके कार्यकाल में जो है क्या हुआ था, तो यहाँ पे जो है देखिए हमें ये जानना है कि इन्हीं के कार्यकाल में जो है आपका क्विट इंडिया मूवमेंट है ना 1942 में क्विट इंडिया मूवमेंट जो है वो स्टार्ट हुआ था। और इन्हीं के कार्यकाल में जो है आपका बंगाल में जो है आपका 1943 में जो है भयानक अकाल आया था।
भारत छोड़ो आंदोलन जो है पास हुआ था जो है आपका जो है इसी दौरान में। फिर आपका 1940 में जो है आपका मुस्लिम लीग का जो अधिवेशन था वो पहली बार पाकिस्तान की मांग की गई थी, है ना। नाइन जैसे कि पाकिस्तान की मांग कब की गई थी, तो आपका 1940 में, है ना। तो इसी के कार्यकाल में हो गया कि इन्हीं के कार्यकाल में जो पाकिस्तान की मांग की गई थी, इन्हीं के कार्यकाल में जो अगस्त प्रस्ताव जो था वो पास हुआ था, इन्हीं के कार्यकाल में जो है आपका जो है क्विट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़ो आंदोलन जो है वो प्रारंभ हुआ था। और जो है 1943 में जो है बंगाल में जो है भयानक अकाल आया था। नेक्स्ट जो है और जो है लास्ट हमारा जो होगा कि भारत का जो है वायसराय लास्ट कौन था, तो लॉर्ड वेवेल, है ना। लॉर्ड वेवेल जो है ये भारत के जो है लास्ट वायसराय थे और इनके इनका जो है कार्यकाल जो था वो क्या था, तो 1943 से जो है आपका 1947 का है। 1943 से जो है आपका 1947 का जो है कार्यकाल था लॉर्ड वेवेल का और ये जो है भारत के जो है लास्ट वायसराय हुए। इनके समय में जो है आपका 1945 में जो है ये शिमला समझौता हुआ था, शिमला समझौता हुआ था आपका। इसके बाद जो है आपका क्या हुआ, आगे देखिए लॉर्ड वेवेल जो थे इन इनके कार्यकाल में जो घटनाएं घटी थी उनके बारे में हम लोग जो है देखेंगे। तो 1943 से जो है आपका 1947 का जो इनका कार्यकाल था, तो इस बीच दौरान जो है आपका, इस दौरान जो है हमें क्या देखना है कि इनके समय में क्या होता है। हम लोग ये तो बहुत आसानी से हम लोग कह सकते हैं कि लॉर्ड वेवेल के समय में जो आपका जो है भारत को जो आज़ादी मिली थी, है ना। 1947 में जो है आपका जो है डिस्कस किया गया था कि भारत को जो है आज़ादी मिली थी, लेकिन उस समय जो है ये जो है वापस जो है चले जाते हैं और लॉर्ड माउंटबेटन आ जाता है, है ना। भारत को आज़ादी सॉरी इनके समय में नहीं मिली थी लॉर्ड वेवेल। लॉर्ड वेवेल तो 1947 में जो है आपका जो है ये जो है आपका जून मार्च में ही जो है ये चले जाते हैं, है ना। मार्च में जो आपका 1947 में मार्च में जो है ये जो है ये चले जाते हैं और फिर जो है आपका जो है दूसरा जो है आपका जो governor general आता है, दूसरा वायसराय आता है, उसके बारे में हम लोग देखेंगे। तो लॉर्ड वेवेल के समय में जो है आपका जो है आपका 1446 में कैबिनेट मिशन, है ना, 1446 में जो है कैबिनेट मिशन जो था वो भारत आया था। 1446 में जो है कैबिनेट मिशन जो है वो भारत आया था और जो है ये इस समय में जो है ये भी डिसाइड किया गया था, है ना, कैबिनेट मिशन से जैसे कि आपका जो है क्विट इंडिया मूवमेंट जो था उसे कहा जाता है कि भारत का जो है अंतिम जो है स्वतंत्रता संग्राम था, क्योंकि उसी समय से जो ब्रिटिश जो है डिसाइड कर लेती है कि फाइनली जो है अब हम जो है इंडिया पे ज़्यादा समय तक शासन नहीं कर सकते हैं और इसे जो हमें छोड़ना पड़ेगा। तो इसीलिए जो कैबिनेट मिशन को जो आपका 1946 में भेजा जाता है कि जो है वो इंडिया में जाए और वहाँ पे जो है एक अंतरिम सरकार की जो, का जो है गठन करे, लोगों को जो है सिखाए कि किस तरीके से शासन करना है, सब सारे सिस्टम को जो है डेवलप करने के लिए जो आपका जो है 1946 में जो कैबिनेट मिशन आता है तो ये जो इसी के कार्यकाल में आता है। फिर अब जो हम लोग देखिए और हमारा जो लास्ट है वो है governor general, मतलब कि वायसराय का जो पोस्ट था वो जो फिर से जो है आप governor general का पोस्ट हो गया, है ना, फिर से जो है वो अब governor जनरल कहलाने लगा। तो स्वतंत्र भारत का जो है आपका यहाँ पे हो जाएगा कि स्वतंत्र भारत का जो है प्रथम governor general कौन था, तो लॉर्ड माउंटबेटन, है ना। स्वतंत्र भारत का प्रथम governor general जो था वो कौन था, तो लॉर्ड माउंटबेटन जो है वो स्वतंत्र भारत का प्रथम governor general था। और इसका जो Ruling period जो है आपका 1947 से जो है आपका 1948 होगा, है ना। इंडिया के आज़ाद होने के बाद भी जो है ये जो है माउंटबेटन को जो है जैसे कि हमारे जो स्वतंत्रता सेनानी थे जैसे पंडित जवाहरलाल नेहरू हो गए, मोतीलाल नेहरू हो गए, तो इन लो, लोगों ने जो है इन्हें रोक लिया था कि जो है आप जो है यहीं पर रहिए और हमें जो है कुछ सिखाइए, आपसे जो है हमें कुछ सीखने को मिलेगा। ये सब सारी चीज़ों के लिए जो है इन्हें जो है रोक लिया गया था। इसलिए जो है 1948 तक जो है ये जो है रहते हैं इंडिया में। और 1948 में कब तक, तो जून तक, है ना। और यहाँ पे जो जो भी सिस्टम था वो सारी चीज़ों को समझाने के लिए, सारी चीज़ों को देखने के लिए कि इंडिया में जो है सही तरीके से जो है लोग क्या मतलब सही हाथ में जो है इंडिया को दिया गया है यानी, इसलिए जो है इन्हें रखा गया था। और जो है जो स्वतंत्रता सेनानी थे जैसे कि जो पंडित जवाहरलाल नेहरू जो है प्रधानमंत्री चुने गए थे, तो इन्होंने जो है इन्हें जो है बहुत ही जो है आग्रह किया था कि आप जो है यहीं पे रुक जाइए कुछ दिनों तक और हमारा जो है हमारी जो है देख रेख कीजिए, एक तरीके से जो हमें हमारी जो है पथ प्रदर्शन कीजिए हमारा जो है, और इसलिए जो इन्हें रोका गया था। तो यहाँ पे जो है लॉर्ड माउंटबेटन जो है ये हो जाएंगे भारत के जो है प्रथम governor general. और जो स्वतंत्र भारत के अगर प्रथम governor general पूछा जाए आपका तो लॉर्ड लॉर्ड माउंटबेटन ही होगा, है ना। यहाँ पे दो क्वेश्चन आपका बन जा रहा है कि लॉर्ड माउंटबेटन जो है ये मतलब कि स्वतंत्र भारत का जो है प्रथम governor general कौन था, तो लॉर्ड माउंटबेटन होगा। और यहाँ पे जो है आपका ये भी होगा कि भारत का जो है लास्ट governor general कौन था, तो हो जाएगा लॉर्ड लॉर्ड माउंटबेटन। लेकिन यहाँ पे जो है एक नाम जो है मेंशन मैं करूँगी जो है आपका जो है भारत, स्वतंत्र भारत का जो है प्रथम जो है भारतीय governor general कौन था, तो आपका हो जाएगा चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, है ना, राज गो गोपाला चारी, है ना। चक्रवर्ती राजगोपालाचारी जो थे इन्हें जो है आपका जब लॉर्ड माउंटबेटन जब इंडिया से चले जाते हैं तो जो है चक्रवर्ती राजगोपालाचारी जो थे इन्हें जो है भारत का जो है governor general बनाया जाता है। और यही governor general का पोस्ट जो है आप जो आप भी के अब जो है आपका जो है राष्ट्रपति का पोस्ट जो है वो कहलाता है, है ना। तो फ्रेंड ये था हमारा आज का जो है ये वीडियो कंपनी के अधीन governor, governor general और viceroy पे। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको जो है इस वीडियो में सारे इन्फॉर्मेशन मिल गए होंगे, हाँ, और उनके Ruling period के बारे में, उनके जो है governor के बारे में, governor general के बारे में, सभी चीज़ों के बारे में जो है हम लोगों ने डिस्कस किया। और आपको जो है आपके लिए जो है ये यूज़फुल हो, आपको जो है ये पसंद आया हो, मैं उम्मीद यही करूँगी। और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक और share ज़रूर करें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका जो है बहुत बहुत धन्यवाद।